नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक नए वीडियो में जब मैं अपने एएटेल पेमेंट बैंक एकाउंट से किसी दूसरे के एकाउंट में यूपियाई से पेमेंट ट्रांसफर करने का कोशिस कर रहा हूं तो देखिए बार-बार ट्रांजिक्शन जो है वो फेल्ड हो जा र और देख लिजे यहाँ पर आपको लाइव दिखा रहा है कि Texas आ रहा है क्मेंट में बतायेंगा बार-बार पेमेंट होज जा रहा है तो कमेंट में इस तरह का issue आ रहा है तो आपको bank account customer care को call नहीं करना है guys आपको download करना है airtel payment bank का official application airtel thanks app देख लिजे open कर लिए है open करने के बाद आपको इस परकार का interface दिखाई देगा सबसे उपर में आपका logo दिखाई देगा logo पर click कर लिजे उसके बाद देखी इस परकार का interface दिखाई देगा आपको setting का option दिखाई दे रहा हुआ setting पर आप click कर लिजे सेटिंग पर जैसे ही क्लिक करेंगे गाईज तो यहां पर आप देखेंगे तो पेमेंट सेटिंग का ओप्षन दिखाई देगा पेमेंट सेटिंग पर आप क्लिक कर लिजे पेमेंट सेटिंग पर जैसे ही क्लिक करते हैं गाईज तो यहां पर देख लिजे Airtail Payment Bank, Paytm Wallet, Amazon Wallet, Saved Cards तो सबसे उपर में Airtail Payment Bank है इस पर आपको क्लिक करना है Airtail Payment Bank पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको 5 ओप्सन देखने को मिलता है उपर से देखेंगे तो Save Pay, Change, Aimpin, Forget, Aimpin, Add Money, Bheem, UPI देख सकते हैं आपर भी UPI Disable हो रखा है तो अब हमें इसे इनेबल करना होगा गाईस तो चलिए आपर इनेबल करते हैं इनेबल करते हैं तो इनेबल करने के लिए आपको Aimpin फिल करना होगा जैसे ही आप Aimpin फिल करेंगे तो इस परकार का इंटरफेस दिखाई देगा आपको यहाँ पर Yes पर क्लिक करना है Yes पर जैसे ही क्लिक करेंगे गाईस तो देख सकते हैं UPI Service Enabled Successfully यानि कि अब मेरे Airtel Payment Bank का UPI Service Enabled हो चुका है अब मैं फिर से Amount Transfer करने का कोशिज करता हूँ क्या Money Transfer कर पाते हैं Airtel Payment Bank से या नहीं वो आप देख लिजे तो देख सकते हैं गाईस यहाँ पर Transfer हो रहा है देख लिजे Successfully Transfer हो जाता है तो इस तरह से आप अपने Payment Failed वाले इसू को Fix कर सकते हैं, Solve कर सकते हैं उमीद है कि आपको यह वीडियो पसंदा होगा वीडियो पसंदा होगा तो वीडियो को Like कर दिजे और इसी तरह के नए-ने वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे, Thank you